Welcome to AVR academy. तो आज हम हाजिर हैं एक और नए लेक्चर के साथ दिल्ली polytechnic applied mechanics के लॉज ऑफ forces के। उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे और बहुत जल्दी आपको आपके क्वेश्चनों के आंसर भी दिए जाएंगे। फिलहाल हम लोग शुरू कर रहे हैं बच्चों लेक्चर नंबर 3, और इसमें आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज के टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे Principle of Transmissibility क्या होता है, Action Reaction क्या होता है, Free Body Diagram क्या होता है, और उसके बाद जो पढ़ेंगे बाद में बताता हूँ। तो फिलहाल हम लोग इनको पहले फिनिश करते हैं। देखो बच्चों, Principle of Transmissibility क्या होता है, मैं तुम्हें एग्जांपल देता हूँ सिंपल। मेरे पास एक छोटा सा ये, अ, पैड है, इसको मैंने ऐसे रखा और रखने के बाद मैंने इस पर फोर्स लगाया। अब देखो, मैं जो ये फोर्स लगा रहा हूँ, जब मैंने फोर्स इस वाले पॉइंट पे लगाया, बहुत ध्यान से सुनना, मैंने फोर्स इस वाले पॉइंट पे लगाया, लेकिन मूव तो ये भी करने लगा, मैंने यहाँ तो कोई फोर्स नहीं लगाया था। तो आप बोलोगे सर ये क्या पढ़ा है, तो नॉर्मल होता ही है, होता है, लेकिन इसको भी पढ़ना है। एक्चुअली क्या हुआ होगा, ढंग से देखा जाए तो जहां मैंने फोर्स लगाया, मेरा वो फोर्स यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां और यहां से यहां ट्रांसफर हुआ, तो मेरा फोर्स ट्रांसमिट होता है। अगर इसी के बजाय मैं पानी लेता, पानी पे फोर्स लगाता तो पानी खिसकता क्या? नहीं ना। इसका मतलब हमारे पास जितनी भी rigid body होती हैं, ओहो मैंने गलत शब्द बोल दिया, rigid body याद है, भूल गए। चलो, rigid body के लिए डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी सारे लेक्चर्स के वीडियो दिए हैं, वहां जाके देखेंगे। फर्स्ट लेक्चर में पढ़ाया था rigid body क्या क्या होता है इस चैप्टर के। तो rigid body अगर कोई भी है, अगर उस पर आप कोई फोर्स लगाते हैं तो उस फोर्स की जो भी लाइन ऑफ एक्शन होती है, फोर्स की जो भी लाइन ऑफ एक्शन होती है, उस एक्शन पे, उस लाइन ऑफ एक्शन पे आप किसी भी पॉइंट पे, point number 1, point number 2, point number 3, किसी भी पॉइंट पे उस फोर्स को कंसीडर करके कैलकुलेशन कर सकते हैं। मैं रिपीट कर रहा हूं, देखो यहां पहले पढ़ूंगा, दोबारा समझाऊंगा, नहीं समझ आएगा तो कमेंट बॉक्स में पूछना, आंसर बताऊंगा। Now if, if a force act on a rigid body, it may be considered to act at any other point of a body. तो ये वाली फोर्स जो एफ लग रही है, ये लग तो इस वाले पॉइंट पे रही है, बट हम कंसीडर कर सकते हैं इसको इस पे मान लो, इस पे मान लो, इस पे मान लो, तो जहां मन करे वहां मान लो। On the line of action of force, यहां नहीं मान सकते। जो line of action of force है ना, उसी लाइन पे आप इस फोर्स को कहीं भी कंसीडर करके, मतलब अगर मैं इसको यहां ना लिख के यहां बनाऊं कोई दिक्कत नहीं, फोर्स बना सकता हूं। मतलब मैं इसी डायग्राम को, अगर मैं इसी डायग्राम को बनाना चाहूं तो मैं फोर्स को यहां से हटा के मैं कहां दिखा दूंगा, एक मिनट, मैं इसी वाली फोर्स को कहां दिखा दूंगा, मैं यहां भी दिखा सकता हूं। मैं कह रहा हूं ऐसे फोर्स लग रही है F, line of action same होना चाहिए, सिंपल है।
मतलब I can transmit the force all over the line of action of force on the body. ठीक है, मैं इसी फोर्स को यहां से हटा के मैं यहां लगा सकता हूं, मैं पुश, पुश की फॉर्म में लगा सकता हूं, सेंस चेंज हो जाए खाली बस। तो आपको समझ आया, इसे बोलते हैं, मतलब हम ये ऐसा क्यों कर रहे हैं। अब बच्चे पूछेंगे सर ऐसा कराया क्यों है, क्योंकि क्या होता है कभी-कभी जब हम लोग कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट देखते हैं तो कई सारी फोर्सेज लग रही हैं, उसमें फोर्सेज को हमें शिफ्ट करना होता है according to our convenience numerical solve करने के लिए, तब हम लोग ये इसका यूज करेंगे। बट क्योंकि पहले, लेकिन हाँ ध्यान रखना है डिफॉर्मेबल बॉडी पे एप्लीकेबल नहीं होता। मान लीजिए आपके पास एक कोई ऐसा रबड़ का जेली टाइप का आइटम है, आपने जेली पे फोर्स लगाई, वो तो कंप्रेस हो जाएगी, वो तो आगे खिसकेगी नहीं। पानी हुआ, जेली हुआ, उस पर एप्लीकेबल नहीं होता, ये सिर्फ rigid body पे एप्लीकेबल होता है। नाउ आगे बात कर रहे हैं बच्चों Action Reaction की। अच्छा, Action Reaction सबको पता होगा, equal as action, oh action always have equal opposite reaction, so one with Newton's का थर्ड लॉ। तो सिंपल है बच्चों, इसमें Action Reaction माने किसको जाए, तो जनरली कोई भी जब बॉडी नॉर्मल रखी हुई है, नॉर्मल, नॉर्मल ऐसी रखी हुई है, उसका वेट अपने आप एक एक्शन होता है। ये इंपॉर्टेंट बात है समझने के लिए आपको, ठीक है। तो यहां पर इस बॉडी, जो ऊपर वाली बॉडी है, जो गोला रखा है मैंने, उसका वो वेट कहां लग रहा है, नीचे की तरफ, वो इस पे एक्शन लगा रहा है। नीचे वाला गोला ऊपर की तरफ उस पर क्या लगा रहा है, रिएक्शन लगा रहा है। बात क्लियर हुई? तो इसको बहुत डिटेल में पढ़ाने की जरूरत नहीं, ऑलरेडी आप नाइन्थ में पढ़ चुके हैं, ठीक है। न्यूमेरिकल आएगा तो बताओ आपको समझ आ ही जाएगा। और the most important thing is free body diagram. ये बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है। रीजन क्या है, क्योंकि जब हमें क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं तो एक क्वेश्चन में बहुत सारी फोर्सेस लगी होती हैं, सारी फोर्सेस को हमें अलग-अलग करके सॉल्व करना होता है, ठीक है। तो देखो क्या होता है, it shows relative magnitude and direction of all forces acting upon an object in given situation. ये तो बच्चों इसकी डेफिनेशन एग्जाम में आए लिख देना, बट इसका अभी मेरे समझाने से कोई खास मतलब नहीं है, मैं आपको समझाऊंगा प्रैक्टिकली, ठीक है। मैं इसे मिटाता हूं फिलहाल के लिए, और देखो कैसे होगा। आपको ये नीचे वाला बॉक्स दिख रहा है, नीचे वाले बॉक्स में बच्चों मैंने दो अलग-अलग गोले रखे हैं, ठीक है। एक हमारा ग्रीन कलर का गोला रखा है, मतलब कुछ इसको मैं सेकंड वाला बोल रहा हूं, एक मेरा ब्लू कलर का मैंने बनाया है जिसको मैं फर्स्ट वाला गोला बोल रहा हूं। अब होता क्या है, दोनों का अपना खुद का कुछ ना रिलेटिव वेट है, इसका वेट है डब्ल्यू वन, इसका वेट है डब्ल्यू टू, ठीक है। अब प्रॉब्लम क्या है, इसमें कितनी सारी फोर्स लग रही हैं, हम वो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं। ये बाहर का जो कंटेनर है, अभी है क्या, बॉल वन बॉल टू, और ये जो है मेरा that is called container, ये मेरा कंटेनर है। अब देखो सबसे पहले क्या है, जो ये वाली बड़ी वाली बॉल है, छोटी वाली बॉल पे एक ऐसे एक्शन लगा रही है, ठीक है। ये वो जो ग्रीन वाली बॉल है ये भी भारी, अब आप इमेजिन के लिए ऐसे करो, ये सौ किलो की है, ये भी सौ किलो की है, मतलब सौ की नहीं पचास की तो मान ही लो, ठीक है। अभी कितनी भारी भारी बॉल कंटेनर से बाहर आने की कोशिश कर रही होंगी, तो ये कंटेनर पे फोर्स लगा रही है, ये भी फोर्स लगा रही है, तो ऐसे तो बहुत सारी फोर्सेज लग रही हैं। हम सारी फोर्स को पढ़े कैसे? तो हमने क्या किया, हमने कहा हम Free Body Diagram बनाएंगे। अब मेरी भाषा में समझो, Free Body Diagram क्या होता है।
जब भी आप किसी ऑब्जेक्ट को एक सिंगल ऑब्जेक्ट दिखाओ और उस पर लगने वाली सारी फोर्स दिखाओ, सिर्फ फोर्स, बाकी से कोई मतलब नहीं, मतलब सेपरेट कर लो। जैसे मैं आपको बना के दिखाता हूँ, पहले मैं कंटेनर बना के दिखाता हूँ। तो कंटेनर पे लगने वाली सारी फोर्सेस, फ्री बॉडी का मतलब ये है कि आपने बॉडी को सिस्टम से फ्री कर दिया, उस पर लगने वाली फोर्स दिखा रहे हो। तो अगर आप सिस्टम पे देखोगे तो कंटेनर पे देखोगे तो कंटेनर पे एक पॉइंट ये वाला, इसी वाला पॉइंट, इस पे से बाहर की तरफ फोर्स लग रही होगी, ठीक है। ये मान लेते हैं हम क्या, एफ वन। अभी Action Reaction होंगे, ये एक्शन लगाएगा तो कंटेनर रिएक्शन लगाएगा, ठीक है। दूसरी कौन सी लग रही है, यहां देखो इस वाले पॉइंट पे, ये ई वाले पॉइंट पे एक फोर्स लग रही है, इसको मान लेते हैं एफ ई, इसको मान लेते हैं एफ सी, ठीक। एक फोर्स यहां भी लग रही है डी वाले पे, ये बॉल बाहर जाने की कोशिश कर रही है, एक डी वाले पे भी लग रही है, ये होगी आपकी एफ डी। तो कंटेनर पे तीन फोर्स लग रही है, ये हमारा एक डायग्राम हो गया। दूसरा डायग्राम देखते हैं हम लोग, ठीक है। इस ग्रीन वाली बॉल को देखते हैं, ग्रीन वाली बॉल बनाता हूं छोटी सी, ठीक है। इस पे क्या क्या लग रहा है, ऊपर से यहां से, ये देखो, ये देखो इस वाले पॉइंट पे देखो, एफ वाले पे, तो एफ एफ एक छोटी सी फोर्स, एफ मतलब ये नोटेशन किया है इस वाले पॉइंट के लिए आपको। चलो अच्छा, कंफ्यूजन नहीं करते, मैं इसको दोबारा से ग्रीन से ही बनाता हूं, पता लगा कोई बोले सर कौन सी वाली बना रहे हो दोबारा बताओ। ये लो, अभी ग्रीन वाली, ग्रीन वाली समझ आ रही है। चलो, तो इस पे कौन सी फोर्स लग रही है, एफ वाले पे लग रही है, एक फोर्स ये लग रही है, ये आपकी एफ इस वाले पॉइंट पे एक्शन लग रहा है, एफ एक्शन को हम लोग एफ से कर रहे हैं, रिएक्शन को आर से करेंगे। अच्छा, इसके अलावा इस पे ये एक रिएक्शन लग रही है कंटेनर की, कंटेनर बोल रहा है मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा, एफ ई, ये क्या है, रिएक्शन है बच्चों, अभी एक्शन नहीं है, रिएक्शन है। एक रिएक्शन यहां से कंटेनर दे रहा होगा, बाहर नहीं जाना अंदर रहो, तो यहां से कंटेनर भी रिएक्शन दे रहा होगा, आर डी रिएक्शन, ठीक है। और इसका खुद का वेट भी तो होगा जो नीचे की तरफ एक्ट कर रहा है, उसको मैंने डब्ल्यू टू बोला है, सेकंड वाला गोला बोला है इसीलिए। ऐसे अगर मैं ब्लू वाले का बना के दिखाऊं तो मैं दोबारा से देखो, तो ब्लू वाला ऐसे करके, ठीक है, ये ब्लू वाला हमारे लिए। अब ब्लू वाले पे देखो, एक पे इस पे यहां से ये रिएक्शन लगेगा, देखो यहां से एक फोर्स लगेगी ब्लू वाले पे। अब ब्लू वाले पे ये देखो यहां से मैच करना, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट। इसके बाद यहां देखो ये रिएक्शन फोर्स लगी कंटेनर से, और तो कोई टच पॉइंट है ही नहीं, तो आपने लिखा इसे एफ सी, एफ सी नहीं रिएक्शन, कंटेनर की रिएक्शन है। यहां पर भी क्या लगेगा, रिएक्शन किससे, पहले वाले गोले से, तो यहां रिएक्शन लगेगा, रिएक्शन ऑफ एफ, और खुद इसका वेट तो है ही डब्ल्यू वन। तो बच्चों हमने देखा, हमने सबको सेपरेट सेपरेट करके इन पे लगने वाली सिर्फ फोर्सेस को दिखाया। This kind of diagram are known as a free body diagram. इससे हमें समझ आया कि इस पे कितनी फोर्सेस लग रही है, इस पे कितनी फोर्सेस लग रही है, इस पे कितनी फोर्सेस लग रही है, तो हमें समझ आएगा इस पे नेट फोर्स निकालने में हमारे लिए आसानी रहेगी। यहां तो कुछ दिख ही नहीं रहा था, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के समझने के लिए, ठीक है। चलिए अब आगे का टॉपिक स्टार्ट करते हैं हम लोग। चलिए बच्चों, तो अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। और एक बात और, ये सेकंड लेक्चर है बच्चों हमारा, थर्ड लेक्चर नहीं है, मैंने चेंज कर दिया। चलिए, तो हम लोग after Free body diagram अब हम समझ रहे हैं सिस्टम ऑफ फोर्स के बारे में। सिस्टम ऑफ फोर्स क्या है बच्चों, जब एक ही पॉइंट पर बहुत ज्यादा फोर्सेज लग रही हैं, एक ही ऑब्जेक्ट पर एक से दो से ज्यादा फोर्सेज लग रही हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं Force System। अब Force System में तुम ये समझो कि अगर मान लीजिए मेरे पास कोई बॉल है और इस बॉल पे एक दो तीन, तीन फोर्स तो एक्सटर्नल प्लस इसका वेट, चार से फोर्सेज लग रही हैं, तो सारी फोर्सेस को हटाकर अगर मैं एक फोर्स लगाऊं तो वो कितने की लगेगी, वो तो बोलेंगे नेट फोर्स, बट इनको हटाऊंगा कैसे, तो इनको हटाने का मतलब है इनका सम करना पड़ेगा, इनको जोड़ना पड़ेगा। तो, तो जोड़ने के लिए मुझे पता होनी चाहिए कि आपस में कितना एंगल बना रही हैं, ये पैरेलल हैं, एक ही पॉइंट से एक्ट कर रही हैं, अलग पॉइंट पे एक्ट कर रही हैं, तो वो हमें अंडरस्टैंड करने के लिए Force System को पढ़ना पड़ता है। तो फिलहाल क्या है, if a number of forces are acting on a body then it's said to be force system. अगर एक बॉडी पर बहुत सारी फोर्सेज लग रही हैं तो उसको हम Force System कहते हैं। Force System को हम क्लासिफाई करें बच्चों तो हम लोग बेसिकली दो पार्ट में क्लासिफाई करते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं बुक की बात करता हूं तो मेरे पास मान लीजिए ये कोई बुक है, ठीक है, Mechanics की नहीं है, ठीक है, तो मेरे पास ये वाली बुक है और इस बुक का जो ये वाला सरफेस है इसको मैं प्लेन कहता हूं। तो मान लीजिए इधर को रखा मैंने, अभी मेरे लिए प्लेन हो गया और बोर्ड भी मेरे लिए प्लेन हो गया। अगर मैं एक फोर्स को यहां पर लगाता हूं इस तरफ, तो ये बोलूंगा ये बुक वाले प्लेन पे लगा रहा हूं फोर्स, और अगर मैं बोर्ड पे लगाता हूं तो बोर्ड वाले प्लेन पे लगा रहा हूं। अभी दोनों प्लेन अलग अलग है, सरफेस को प्लेन कहते हैं। आपके घर में जितनी दीवारें हैं वो सारी प्लेन है अपने आप में, ठीक है। प्लेन मतलब फ्लैट नहीं, प्लेन मतलब <laughs> प्लेन होता है, दो एक्सिस के बीच की जगह को प्लेन कहते हैं। X Y plane, Y Z plane, धीरे धीरे समझ आ जाएगा, don't worry. तो हमारे लिए बोर्ड एक प्लेन है, ये सामने की दीवार इधर इधर प्लेन है, इधर की दीवार भी मेरे लिए एक प्लेन है। तो मैंने बोला अगर मैंने एक फोर्स इस वाले बोर्ड पे लगाई और एक बुक के ऐसे बुक के सरफेस पे लगाई, तो इसका मतलब ये दो मैंने अलग अलग प्लेन पे लगाई। लेकिन अगर मैं एक फोर्स बोर्ड पे यहां लगा रहा हूं, एक यहां लगा रहा हूं, एक यहां लगा रहा हूं, तो बोलूंगा एक ही प्लेन पर सारी फोर्सेस लगा रहा हूं। तो जो बोर्ड पे लगाई गई सारी फोर्सेस हैं उनको बोलेंगे coplanar forces. When forces lie on the same plane, अगर फोर्सेस एक ही प्लेन में आ रही हैं तो उनको बोलते हैं कोप्लेनर फोर्सेस। लेकिन अगर अलग-अलग प्लेन में आ रही हैं तो बच्चों उनको बोलते हैं नॉन कोप्लेनर फोर्सेस। वो हमारे स्पेस में हो जाएगा, एक दीवार अलग दूसरी दीवार अलग, तो उसे स्पेस फोर्स भी कई बार कह देते हैं। नाउ अब सोचो मैं बोर्ड पे ही फोर्स लगा रहा हूं और फोर्स लगाने के तरीके मेरे अलग-अलग हैं। हो सकता है कि मेरी जो फोर्सेस के लाइन ऑफ एक्शन है बिल्कुल एक दूसरे के लीनियर है, एक फोर्स ऐसे दूसरी फोर्स ऐसे। तो अगर मेरी फोर्सेस एक ही लाइन में हैं तो उनको बोलते हैं coplanar collinear forces. That means the forces lie on a same plane and the same line of action. जिनका लाइन ऑफ एक्शन सेम हो उनको बोलते हैं कोप्लेनर कोलीनियर, मतलब एक ही लाइन में। सिंपल समझो, ऐसे करके एक फोर्स और दूसरी फोर्स इसके साथ, इनका लाइन ऑफ एक्शन सेम है ना, इन यहाँ से लाइन खींचो, इस फोर्स से होती हुई, इस फोर्स से होती हुई, तो दोनों लाइन दूसरे के साथ कोइंसाइड कर जाएंगी, दूसरे के ऊपर आ जाएंगी, इसे बोलेंगे हम लोग कोप्लेनर कोलिनियर फोर्सेस। दूसरे बच्चों कंकरेंट फोर्सेस। अब कंकरेंट फोर्सेस क्या होती हैं? वो फोर्सेस जो एक ही पॉइंट से होकर पास हो रही हो, एक ही पॉइंट से होकर अगर कोई फोर्सेस पास होती हैं उनको बोलते हैं कंकरेंट फोर्सेस। जैसे कि यहाँ पर तीन फोर्सेस हैं, इसे मैंने कलरफुल दिखाया, ये तीन फोर्सेस इस पॉइंट से पास हो रही हैं, तो forces lie on same plane, तो कोप्लेनर हो गई, acting at a same point, और एक ही पॉइंट पे एक्ट कर रही हूं, तो they are called coplanar and concurrent forces. तीसरी बच्चों बहुत आसान, तीसरी तो कुछ है ही नहीं, कोप्लेनर पैरेलल फोर्सेस। अगर मान लीजिए ये दो फोर्स हैं और दोनों फोर्सेस दूसरे के ऐसे या ऐसे हैं तो पैरेलल ना, मतलब ये एंटी पैरेलल बोलेंगे वैसे तो इसको, बट है तो पैरेलल ना, मिलेंगी तो है नहीं कभी भी। तो forces lie on same plane and line of action of parallel are parallel to each other, तो इसका लाइन ऑफ एक्शन इसका एक दूसरे के पैरेलल हो, इसको क्या बोलते हैं? कोप्लेनर को एंड पैरेलल फोर्सेस। दूसरी जो आपस में ना तो कंकरेंट हो ना को ना पैरेलल हो, तो they are called coplanar non current current और नॉन पैरेलल फोर्सेस। तो हम लोग जनरली बच्चों इनको ही स्टडी करते हैं, और अगर आपको मैं सही बताऊं ना तो हम लोग बहुत ज़्यादा इसको स्टडी करने वाले हैं, इनको हम लोग बहुत ज़्यादा स्टडी करेंगे, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग जो नेक्स्ट लेक्चर लेंगे बच्चों, इस नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इस फोर्स के कंपोनेंट ब्रेक करना, ताकि हमें अगर सारी फोर्सेस को ब्रेक करके मतलब सम करके एक बनाना हो तो वो कैसे करते हैं, कंपोनेंट फोर्स कैसे ब्रेक करते हैं, वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पूछेंगे। मेरा फिर आपसे सेम क्वेश्चन है, <laughs> सेम रिक्वेस्ट है सॉरी आप लोगों के साथ, कि अगर आपको कोई भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए हो जो आपको नहीं समझ आ रहा हो, आप जस्ट कमेंट करें, मैं बना दूंगा उसके ऊपर। और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो जस्ट ड्रॉप योर कमेंट, हम उसका आंसर दे देंगे। ठीक है बच्चों, thank you so much, bye bye. Question पूछते रहिए और पढ़ते रहिए।